कल्पना, Imagination, वस्तु का प्रत्यक्षीकरण मानव मस्तिष्क में प्रतिमाओं को स्थापित करता है। वह इन प्रतिमाओं में परिवर्तन करके नवीनता उत्पन्न कर देता है। इसी नवीनता का नाम कल्पना है। कल्पना का अर्थ अगर हम देखें, यानी जो हम अपने बुद्धि का प्रयोग करके कुछ इमेजिन करते हैं, कुछ सोचते हैं, कुछ विचारते हैं। जैसे एक बिल्डर होता है, एक इंजीनियर होता है या एक रिसर्चर होता है वो, या एक पेंटर होता है, वो सब कल्पना करके, इमेजिन करके कुछ न कुछ क्रिएटिविटी करते रहते हैं। उसको हम कल्पना की श्रेणी में रख सकते हैं। मकान निर्मित करने वाले आर्किटेक्ट मकान के नए डिज़ाइन तैयार करते हैं। ये डिज़ाइन कल्पना पर ही आधारित होते हैं। इसमें वह अपने पूर्व अनुभव का प्रत्यास्मरण करता है, उनमें से उपयुक्त अनुभव का चुनाव करके कुछ परिवर्तन करता है और एक नए मकान का मानचित्र बना देता है। इसी प्रकार से कहानीकार, उपन्यासकार यथार्थ जगत की किसी घटना को आधार मानकर काल्पनिक चरित्रों का प्रयोग करके कहानी या उपन्यास उपन्यास की संरचना करता है। अतः शिक्षा के क्षेत्र में भी कल्पना का अत्यधिक महत्व है। आइए कल्पना का अर्थ जान लेते हैं। कल्पना के द्वारा व्यक्ति यथार्थ से अलग हट जाता है, इससे उसे सुख मिलता है। कल्पना में अनुभव का प्रत्यास्मरण होता है, लेकिन कल्पना को अलग स्थापित करने वाला लक्षण विद्यमान होता है। अतः यथार्थ में अभूतपूर्व परिवर्तन करना ही कल्पना होता है। कल्पना को अधिक स्पष्ट करने के लिए कुछ परिभाषाएं हैं, आइए उनको देख लेते हैं। वुडवर्थ के अनुसार कल्पना की परिभाषा, कल्पना मानसिक हस्त व्यापार है। जब कोई पूर्व यथार्थ तथ्यों का व्यक्तिगत स्मरण करता है तो वह कल्पना प्रदर्शित करता है। Imagination is mental manipulation when the individual recall facts previously observed in reality and proceeds to arrange these facts into a new pattern, he is said to show imagination. Raeburn के अनुसार कल्पना की परिभाषा, कल्पना वह शक्ति है जिसके द्वारा हम अपनी प्रतिमाओं का नए प्रकार से प्रयोग करते हैं। जब हमको पूर्व अनुभव को किसी ऐसी वस्तु का निर्माण करने में सहायता देती है जो पहले कभी नहीं थी। Imagination is the power to use images in a new way. It is using our past experience to create something new which has not existed before.
मैकडूल के कथनानुसार कल्पना की परिभाषा कल्पना दूरस्थ वस्तुओं के संबंध का चिंतन है। कल्पना यानी जो दूरस्थ, दूरस्थ का अर्थ होता है जो हमसे दूर है, लेकिन इमेजिन करके हम उसको अपने पास एक ऐसी इमेज अप क्रिएट कर लेते हैं जो लगता है कि वो हमारे पास है। कल्पना की विशेषताएं। कल्पना एक मानसिक प्रक्रिया है। कल्पना एक मानसिक प्रक्रिया है, यह स्वयं ही चलती रहती है। इसका प्रयोग शक्ति द्वारा नहीं किया जा सकता। इसका प्रयोग क्रमबद्धता पर निर्भर रहता है। जब हम अन्य मानसिक शक्तियों का प्रयोग नहीं करेंगे, इसका कोई अर्थ नहीं होता। पूर्व अनुभव, पूर्व अनुभव प्रीवियस एक्सपीरियंस। कल्पना के लिए एक धरातल या अस्तित्व की आवश्यकता होती है और जो पूर्व अनुभव होता है वो एक आधार का काम करता है कल्पना को निर्मित करने में। प्रतिमा चयन, इमेज सिलेक्शन। मानव मन बड़ा ही विचित्र है। वह अपनी रुचि एवं पसंद के आधार पर उद्दीपकों का चयन करता है और उनके प्रति प्रतिक्रिया करके मस्तिष्क में प्रतिमा के रूप में स्थायी बनाता है। कल्पना करते समय इन प्रतिमाओं में से उपयुक्त प्रतिमा का चयन करके हम अपनी सृजनात्मकता में वृद्धि करते हैं। सृजन शक्ति, कल्पना का प्रारंभ और अंत सृजन के लिए होता है। जब हम किसी यथार्थ स्वरूप को मानव हित के लिए तैयार कर देते हैं या स्वरूप प्रदान कर देते हैं तो वह सृजन कहलाता है। वर्तमान शोध या आविष्कार इसी के परिणाम होते हैं। कल्पना के प्रकार, काइंड्स ऑफ Imagination. कल्पना के प्रकारों को तभी स्पष्ट किया जा सकता है जब हम मैकडूगल और ड्रेवर द्वारा प्रतिपादित वर्गीकरण का अध्ययन करें। अतः हम यहाँ दोनों पर के वर्गीकरण को प्रस्तुत करेंगे। मैकडूगल के अनुसार कल्पना का वर्गीकरण दो भागों में बांटा जाता है, पुनरुत्पादक और उत्पादक कल्पना। पुनरुत्पादक कल्पना रिप्रोडक्टिव Imagination मस्तिष्क में स्थापित पूर्व अनुभव जब प्रतिमा के रूप में हमारे समक्ष आते हैं उन्हें हम कहते हैं पुनरुत्पादक कल्पना। हम इसको हम कल्पना न मानकर स्मृति का नाम भी देते हैं।
सेकंड आ जाता है उत्पादक कल्पना, प्रोडक्टिव Imagination. व्यक्ति द्वारा सीखे गए और धारणा धारण किए गए पूर्व जो अनुभव होते हैं उसके आधार पर जब हम उद्दीपकों में कुछ नवीनता लाने का काम करते हैं तो इसे बोलते हैं उत्पादक कल्पना। इसी को वास्तविक कल्पना भी कहा जाता है। आज मानव की उन्नति इसी के आधार पर संभव हो पाई है। इसके दो भाग होते हैं, कंस्ट्रक्टिव Imagination, रचनात्मक कल्पना। मानव उपयोग के लिए भौतिक वस्तुओं में नवीनता लाना ही रचनात्मक कल्पना होती है। वर्तमान शोध एवं आविष्कार इसी के परिणाम होते हैं। सेकंड आ जाता है सृजनात्मक कल्पना, क्रिएटिव Imagination. इस कल्पना के अंतर्गत व्यक्ति की मौलिकता किसी वस्तु या विचार के रूप में उत्पन्न होती है। टीपी नन के अनुसार इसी को व्यक्ति की स्वाभाविकता का नाम दिया है। सृजन शक्ति का सही प्रकाशन इसी के द्वारा संभव होता है। अतः शिक्षा के द्वारा बालकों की इसी शक्ति को उभारा जाए ताकि वे राष्ट्र के लिए उपयोगी हो सके। उसके बाद ड्रेवर के अनुसार कल्पना का वर्गीकरण। ड्रेवर ने कल्पना के वर्गीकरण का आधार मैकडूगल का वर्गीकरण ही माना, लेकिन कुछ परिवर्तन भी किए हैं और वो परिवर्तन क्या हैं आइए देख लेते हैं। कल्पना, कल्पना के आगे टू पार्ट्स हो जाते हैं, पुनरुत्पादक और उत्पादक। उत्पादक के फिर आदानात्मक और सृजनात्मक, और सृजनात्मकता के फिर टू पार्ट्स आ जाते हैं, कार्य साधक और सौंदर्यात्मक। कार्य साधक के फिर आगे टू पार्ट्स होते हैं, विचारात्मक और क्रियात्मक, और सौंदर्यात्मक में आता है कलात्मक और मन तरंग। ड्रेवर के अनुसार कल्पना का वर्गीकरण इस तरह का रहता है। कार्य साधक कल्पना क्या होती है आइए जान लेते हैं। जब हम किसी काल्पनिक विचार के द्वारा समाज का लाभ करते हैं तो उसे कार्य साधक कल्पना माना जाता है, जैसे नदी के पुल का मानचित्र और कृषि की मशीनें। सौंदर्यात्मक कल्पना क्या होती है? एस्थेटिक Imagination, मानव जीवन को सुंदर बनाने, मानव में सौंदर्य अनुभूति को जागृत करने के लिए कला, गायन, चित्र, काव्य आदि की कल्पना इसके अंतर्गत आती है। इसमें नवीन विचार और सिद्धांत और आदर्श का निर्माण किया जाता है। क्रियात्मक कल्पना क्या होती है आइए जान लेते हैं। प्रैक्टिकल Imagination, वस्तु की व्यवहारिक उपयोगिता को ध्यान में रखकर जब हम किसी वस्तु की कल्पना को साकार रूप प्रदान करते हैं तो इसे क्रियात्मक कल्पना मानते हैं, जैसे नदी को पार करने के लिए नाव या स्टीमर आदि। कलात्मक कल्पना, जब हम आर्टिस्टिक Imagination, जब हम कल्पना कला के रूप में काव्य के क्षेत्र में या संगीत के क्षेत्र में सृजन करते हैं तो वह कला, कलात्मक कल्पना कहलाती है। मन तरंग कल्पना, जब हम बिना किसी यथार्थ को सम्मुख रखकर काल्पनिक उड़ान भरते हैं तो मन तरंग कल्पना होती है। इसमें व्यक्ति भावनावश हवाई किले बनाता है। आपने देखा होगा हवाई किले का मतलब भाई लंबी लंबी फेंकना, लंबी लंबी बातें करना और परियों की कथाओं को सत्य मान लेता है। कल्पना तभी सार्थक हो सकती है जब उसके द्वारा रचनात्मक और सृजनात्मक शक्ति का विकास हो। आइए कल्पना का शिक्षा के क्षेत्र में क्या स्थान है ये जान लेते हैं। बौद्धिक प्रखरता, इंटेलेक्चुअल शार्पनेस। कल्पना से बालकों को बुद्धि प्रखर और तीव्र होती है। व्यवहारिक क्रियाओं में बुद्धि का विभिन्न विधियों से प्रयोग करना ही बुद्धि की प्रखरता को बढ़ाता है। अध्यापक का यह कर्तव्य है कि वह बालकों में निहित संचय शक्ति के माध्यम से नवीन विचार और कार्यों का निर्माण कराए और विषय का ज्ञान बालकों की बौद्धिक प्रखरता में तीव्रता लाता है। ज्ञानार्जन में तीव्रता, इंटेंसिटी इन लर्निंग। संसार के सभी ज्ञान हम चित्र, मॉडल, उदाहरण या प्रयोगों के माध्यम से बालकों तक नहीं पहुंचा सकते, इसलिए हम बालकों को कल्पनात्मक क्रियाओं और व्यवहार के द्वारा सीखने में मदद करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है निराशा का निवारण, प्रोहिबिशन ऑफ फ्रस्ट्रेशन। रायबन का मत है कि कल्पना हमारी निराशाओं, दुखों, भूलों और अपमानों आदि से छुटकारा दिलाती है। ऐसे में कल्पना सुखानुभूति से संबंधित प्रतिमाओं को उत्पन्न करके कुसमायोजन पर विजय दिलाती है। जैसे एक बालक सिनेमा देखने से वंचित रहता है तो वह कल्पना करता है कि बड़े दिन की छुट्टियों में पिता के साथ मुंबई जाएंगे और खूब सिनेमा देखेंगे। भावी जीवन की झलक, to realise the future prospects. मनोवैज्ञानिकों के अध्ययन इस तथ्य को सिद्ध करते हैं कि व्यक्ति कल्पना के समय अपने भविष्य को निश्चित करता है। वह अपने भविष्य में सुख को सम्मिलित करता है। वह कल्पना के आधार पर भावी जीवन की रणनीति तैयार करता है और उसको व्यवहार में लाता है। शिक्षक को बालक की कल्पना शक्ति का अध्ययन करना चाहिए, फिर उसके भविष्य की दिशा को निश्चित करना चाहिए। नेक्स्ट फिर पॉइंट आ जाता है क्रिएटिव पावर। कल्पना के बिना सृजन नहीं हो सकता। कल्पना से हम अप, हम उद्दीपक की यथार्थता का परिचय मन में धारण करते हैं। वह यथार्थता कैसी है जो मानव उपयोगी होती है, उसी को सृजन कहते हैं। फिर नेक्स्ट आ जाता है गाइडेंस, निर्देशन।
कल्पना व्यक्ति को अपूर्व मार्ग दिखाती है, यही मार्ग उसके आविष्कार का जन्मदाता है। विज्ञान के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, प्रशासन के क्षेत्र में और संसार के अन्य सभी क्षेत्रों में भी नवीनता देखने को मिलती है। वे केवल कल्पना के कारण ही है। कल्पना में वह एक स्वप्न देखता है और उसको प्राप्त करने में लग जाता है। स्वप्न में बताए गए मार्ग को अपनाते ही वह नवीन खोज प्राप्त करता है। इसे हम निर्देशन कहते हैं। कल्पना का महत्व क्या है? Importance of imagination. शिक्षा द्वारा सृजनात्मक कल्पना के स्वाभाविक लक्षण को विकसित किया जा सकता है। ऐसी आदतों को छात्र या छात्राओं में विकसित किया जाना चाहिए जो सृजनात्मक चिंतन का प्रादुर्भाव करे। कार्य साधक या रसात्मक दोनों प्रकार की कल्पनाओं का विकास होना चाहिए। बालकों को छोटे छोटे नमूने दिखाकर उनसे यत्न बनवाए जाने चाहिए, यंत्र बनवाए जाने चाहिए। कारखाना तथा वैज्ञानिक प्रयोगशाला का अवलोकन कराने से साधक कल्पना विकसित की जा सकती है। बालिकाओं के मध्य भी हम जैसे साहित्य है, साहित्य से वास्तविक जगत दूर ले जाता है तो हम शिक्षा के माध्यम से उन बच्चों के अंदर साहित्य के प्रति प्रेम जागृत किया जा सकता है। रस के अनुसार इस कल्पना का विकास साहित्यिक वश परंपरा के लिए उचित है। मोंटेसरी के अनुसार कल्पनात्मक क्रियाएँ सत्य और यथार्थ पर आधारित होनी चाहिए, जिससे सक्रिय विज्ञान में उचित सामग्री प्राप्त हो। किसी भी शिक्षा में ललित कल्पना का स्थान होना आवश्यक है। इस प्रकार यथार्थ कल्पना को तारंगिक और तारंगिक को यथार्थ कल्पना द्वारा ठीक कर देना चाहिए। कलात्मक कल्पना के विकास के हेतु आवश्यक है कि उनकी रुचि साहित्य और संगीत की ओर संगीत की ओर भी उनकी विकसित की जाए। बालकों में साहित्य की रसानुभूति की योग्यता को बढ़ाना चाहिए। पाठ्य वस्तु में रसाता रसात्मक कल्पनाओं का समावेश होना चाहिए। कलात्मक कल्पना के विकास हेतु बालकों में साहित्य, संगीत, चित्रकला आदि के प्रति प्रेम उत्पन्न करें और बालकों को स्वयं कविता लिखने, चित्र बनाने, गाना गाने के लिए प्रोत्साहित करते रहना चाहिए। एकांकी कार्य साधक कल्पना के विकास हेतु बालकों को प्रसिद्ध वैज्ञानिकों के जीवन चरित्र और उनके महत्वपूर्ण कार्यों से अवगत कराना चाहिए। उन्हें स्वाध्याय हेतु भी प्रेरित करना चाहिए, तभी उनमें सूक्ष्म निरीक्षण, विचार शक्ति को जन्म मिलेगा। और कल्पना के विकास के लिए हमें बालकों को विशिष्ट से सामान्य की ओर ले जाना चाहिए। तो ये था आपका कल्पना से संबंधित इम्पोर्टेंट टॉपिक जो B.Ed1st ईयर के अंदर childhood and growing up first paper के अंदर आता है। तो आप समझ गए होंगे कल्पना क्या है। कल्पना का अर्थ है अपने मस्तिष्क के अंदर कोई प्रतिबिंब बना लेना, उसके बारे में सोचना, विचारना और उसको फिर फलीभूत करना। तो प्रिय विद्यार्थियों, आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। Thank you.